आपका Friday special आवाज अड़ा में और जैसा कि हमने वाइदा किया था कि हर शुक्रवार को हम बाजार पे चर्चा करेंगे क्योंकि इस वक्त जो है बाजार काफी ज़्यादा ख़बरों से लबरेश है और बहुत सारी ऐसी चीजें जो आपके top of the mind में रहती है और अगले हफते में आपको क्या करना है किन ख़बरों पर ध्यान देना और कौन से थ्रेट पकड़ने है इसलिए हमने सोचा कि यह सिरी शूदी बहुत ही दिल्चस्प इसले होने वाली होगी क्योंकि जो बीता हफता था उसमें एक सेक्टर ता जिसने जाते जाते एकदम से गिरावट देखने के मिली वो है आई-टी थोड़ा सा चला लेकिन उसके बाद जबर्दस्त गिरावट उसमें आई और शुरुआत एचल टेक्नॉलजी से हुई थी फिर पूरे आई-टी सेक्टर के तमाम शेयर्स की पिटाई हो गई क्योंकि अर्निंग डाउन ग्रेट्स क्या ऐसी कोई आहट है अमेरिका में हमें उससे कितनी चिंता करने चाहिए हम क्या उससे बिल्कुल इंसुलेटेड है हमें कोई फरक नहीं पड़ेगा इस पर बात करेंगे और फिर एक बातचीत हम करेंगे कच्छे तेल पे जो की बिल्कुल भारत के लिए बहुत होती है पेटियम पेटियम ने कहा है कि वो बाइबैक करेंगे क्यों बाइबैक करना चाहते हैं वो स्टॉक अपने हाई से 75 प्रिसेंट नीचे है इससे क्या फायदा होगा इस सबसे पहले हम लोग आईटी सेर से ही शुरुआत करें क्योंकि टेक्नोलोजी में जिस तरीके स से एचसीयल की उस ख़बर के बाद गिरावट शुरू हुई फी क्रेडिट से इसके रिपोर्ट भी उसमें आ गई तो क्या समझना चाहिए इसको सुदीव सरा आप से शुरुआत करते हैं ये ये आईटी सेक्टर में अचानक से क्या हुआ ये दिखिए एचसीयल का एक इन इसे मार्केट में बहुत बड़ा कंसर आगे है ये सिरफ इसल के तक नहीं रुका निवेशक और जो इक्सपर्ट से सबको लग रहा है कि सारे आईटी कंपरीज एफेक्ट हो जाएगे क्योंकि अगर एक्शुली डिमांड में कमी होती है और जैसे कि इसल ने बुलाया है ब इसल ने बुलाया है कि ये बहुत ज्यादा होगा इस बार क्योंकि डिमांड में कमी है और ऑविएसली उसका एक कैस्केटिंग एफेक्ट जो सर्विस प्रवाइडर से जैसे आईटी कंपनी उनके उपर आएगा अगर यूएस में ये स्थिती है तो इंडियान आईटी फिर भी एक सिर्का रवीडियों यूरॉप से भी बहुत ज्यादा आता है पर बाकी बहुत सारे ऐसे दिगज़ कंपीज हैं जिनका की लगबत 50 परसेंट रदी भी यूएस से आता है और अगर यूएस जासा मार्किन पी आहलत है तो यूरोप में तो और भी खतरनाक हालत ह और यूरोप में एक रिसेशन का माहूल है और जो गयास प्राइसिंग रश्या उक्रेव वार उसको लेके सारे यूरोप में बहुत दवाव है एकोनोमी में तो वहां पर तु एक्सपेक्टेट था कि दिमांड में कमी आगी अब अगर सर्विसेज और जो बाकी सर्विसें इन कंपनीस का उसका डेमांड यूएस में भी बहुत कम हो जाता है इस क्वाटर में तो शायद एक ट्रेंड स्ट आपने आने वाले दिनों के लिए और मांकी सारे आईटी कंपनीस भी अफेक्टेट होगे ना खास बात यह भी है कि आईटी कंपनीस है भूफटा तो क्यू अगर आप पूछेखेंडे कि इन की बात है बहुत बढ़ी तो मेरी राय तो यह होगी कि बहुत बढ़ी शक्का की बात नहीं है आईटी कंपनीस में अगर कोई निवेशित है घार निवेशक करना चाहते हैं एक साल प्लस का टाइम हराईजन तो कोई दिक्कत नहीं यह शायद सही नहीं होगा, तो इसलिए हम इसमें हड़बढा के कोई डिस्क्शन लेने के खिलाफ है, और निवेशब को भी यही सगा देगा। तेके इस बहुत अच्छे से एक्स्प्लेइन किया सर ने, हमारी स्कीन पर समय आपको जो नंबर